हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, मैं हूं आपका होस्ट ब्रह्मदेव। फ्रेंड्स, गुलाब की तरह दिखने वाले इस आकर्षक फूल का नाम है Ranunculus. इसे rose of spring, buttercup, crowfoot आदि नामों से भी जाना जाता है। फर्न की तरह दिखने वाले रेननक्यूलस के पत्तों के बीच से निकलने वाले लंबे स्टेम के ऊपर रंग बिरंगे फूल काफ़ी आकर्षक लगते हैं। रेननक्यूलस के फूल सफ़ेद, लाल, पीले, गुलाबी, नारंगी आदि अनेक रंगों में आते हैं और उनमें हल्की मीठी गंध भी होती है। खिलने से ठीक पहले अगर रेननक्यूलस के फूलों को स्टेम के निचले हिस्से से काटकर फ्लावर वेस में रखा जाए तो लगभग 10 दिनों तक वे तरोताजा बने रहते हैं। कट फ्लावर के तौर पर इस्तेमाल करने के अलावा रेननक्यूलस का उपयोग शादी ब्याह आदि के मौके पर बुके बनाने में भी किया जाता है। रेननक्यूलस एक ट्यूबरस प्लांट है, यानी एक ट्यूबर या कॉर्म से इसके प्लांट निकलते हैं। रेननक्यूलस के ट्यूबर या कॉर्म्स को विंटर में लगाया जाता है और लगाने के लगभग तीन महीनों के बाद उनमें फ्लावरिंग की शुरुआत होती है। तो आज इसी आकर्षक फ्लावरिंग प्लांट को उसके ट्यूबर से उगाने की पूरी जानकारी मैं आपको दूंगा और साथ ही यह भी बताऊंगा कि प्लांट में कॉन्टिन्यूस blooming के लिए उसकी केयर किस तरह करना चाहिए और फ्लावरिंग का सीजन खत्म होने के बाद ट्यूबर्स को सेव कैसे करना चाहिए। फ्रेंड्स, रेननक्यूलस एक कोल्ड लविंग प्लांट है। दो से 10 डिग्री सेल्सियस के बीच का रात का तापमान और 15 से 24 डिग्री सेल्सियस का दिन का तापमान रेननक्यूलस की ग्रोथ के लिए सबसे अच्छा होता है। उत्तरी भारत में इसे लगाने का सबसे अच्छा समय मिड अक्टूबर से लेकर मिड दिसंबर तक का है। रेननक्यूलस को वैसे तो इसके बीज से भी उगाया जा सकता है, लेकिन इसे लगाने का सबसे अच्छा और तेज़ तरीका है रेननक्यूलस के ट्यूबर को लगाना। रेननक्यूलस के ट्यूबर्स का शेप देखकर ऐसा लगता है मानो किसी ऑक्टोपस को सुखा दिया गया हो। इसके ट्यूबर के नीचे की तरफ लटकते हुए पैर इसका निचला हिस्सा होता है, जबकि ऊपर वाली समतल सतह से रेननक्यूलस के पौधे निकलते हैं। रेननक्यूलस के ये ट्यूबर्स आपको किसी भी अच्छे लोकल नर्सरी से उपलब्ध हो जाएंगे या फिर आप ऑनलाइन नर्सरी से भी परचेज कर सकते हैं। इसके एक ट्यूबर की कीमत इस समय 40 से 50 रुपए के बीच है। इसको लगाने से पहले कम से कम चार घंटे और अधिक से अधिक आठ घंटे तक पानी में भिगो लेना चाहिए। आठ घंटे से अधिक देर तक भिगोने पर ट्यूबर के गल जाने का खतरा रहता है।
आप देखेंगे कि भिगोने के बाद ट्यूबर्स फूल कर थोड़े बड़े हो जाते हैं। भीगे हुए ये ट्यूबर्स अब प्लांटिंग के लिए तैयार हैं। भिगोने के बाद ट्यूबर अगर काले रंग का हो जाए और हल्का दबाने पर भी डैमेज हो जाए तो ऐसे ट्यूबर को डिस्कार्ड कर देना चाहिए, क्योंकि वे ख़राब हो चुके होते हैं। ट्यूबर को लगाने से पहले आपको रेननक्यूलस के लिए पॉटिंग मिक्स तैयार करके रख लेना चाहिए। रेननक्यूलस के लिए काफ़ी अच्छे ड्रेनेज वाला, हल, हल्का मॉइस्ट रहने वाला, हवादार और ऑर्गेनिकली रिच पॉटिंग मिक्स की ज़रूरत होती है। मैंने जो पॉटिंग मिक्स बनाया है उसमें कोकोपीट, मोटी वाली रेत यानी कोर्स रिवर सैंड या कंस्ट्रक्शन सैंड, धान की भूसी यानी राइस हस्क और कंपोस्टेड मैन्योर की बराबर मात्रा ली गई है। कंपोस्टेड मैन्योर के तौर पर vermi compost, kitchen waste compost और काउडंग कंपोस्ट को बराबर मात्रा में मैंने लिया है, लेकिन आप चाहें तो केवल वर्मी कंपोस्ट का भी उपयोग कर सकते हैं। पॉटिंग मिक्स को फास्फोरस रिच बनाने के लिए इसमें दो चम्मच की मात्रा में बोन मील या रॉक फॉस्फेट या सिंगल सुपर फॉस्फेट या प्रॉम फर्टिलाइज़र ज़रूर मिक्स कर लेना चाहिए। मैंने गार्डन सॉइल का उपयोग नहीं किया है, लेकिन आप चाहें तो इसमें एक पार्ट गार्डन सॉइल भी मिला सकते हैं। रेननक्यूलस को उगाने के लिए मैंने क्ले पॉट लिया है। 10 इंच के इस क्ले पॉट में मैं पांचों ट्यूबर्स को लगाऊंगा, लेकिन मुझे लगता है कि 10 इंच के पॉट में केवल तीन ही ट्यूबर्स लगाने चाहिए। रेननक्यूलस के ट्यूबर्स को मिट्टी के अंदर लगभग दो इंच की गहराई में लगाया जाना चाहिए। इसका फ्लैट सरफेस ऊपर की तरफ और नुकीले सिरों वाले ट्यूब्स को नीचे की तरफ रखना चाहिए। दो ट्यूबर्स के बीच लगभग चार इंच का गैप रिकमेंडेड है। तो अब ट्यूबर्स के ऊपर दो इंच मोटे सॉइल की परत चढ़ा देते हैं। सॉइल से ढकने के बाद पानी डाल देते हैं ताकि सॉइल यूनिफॉर्मली मॉइस्ट हो जाए। सॉइल को मॉइस्ट करने के बाद इसे किसी छायादार और ठंडी जगह पर तब तक रखना है जब तक कि ट्यूबर्स में स्प्राउटिंग शुरू ना हो जाए। इस दौरान यह भी ध्यान रखें कि स्प्राउटिंग से पहले दोबारा वाटरिंग ना करें, अन्यथा ट्यूबर्स मिट्टी के अंदर गलकर खराब हो जाएंगे। जब इनमें स्प्राउटिंग शुरू हो जाए तब पॉट को रोशनी वाली जगह पर रखना चाहिए और धीरे-धीरे सनलाइट का एक्सपोजर बढ़ाना चाहिए। रेननक्यूलस को लगाने के तीन हफ्ते बाद दो ट्यूबर्स से दो-दो प्लांट निकल चुके हैं। शायद अगले हफ्ते तक बाकी के ट्यूबर्स से भी प्लांट निकल जाएं। इस समय इन सीडलिंग्स की हाइट लगभग दो से पाँच इंच के बीच हो चुकी है।
यह है पाँचवें हफ्ते का प्रोग्रेस। तीसरे ट्यूबर से भी एक सीडलिंग बाहर आया है। बाकी के दो सीडलिंग संभवतः सॉइल के अंदर गल चुके हैं और अब उनसे कोई स्प्राउटिंग होने की संभावना ना के बराबर है। फिर भी कुल पाँच प्लांट्स बाहर आए हैं और आशा करता हूँ कि तीनों ट्यूबर्स से निकले हुए प्लांट्स में अलग-अलग रंगों वाले फूल आएंगे। मैंने मिक्स कलर वाले ट्यूबर्स परचेज किए थे, इसलिए ऐसा सोचने में कोई हर्ज नहीं है। जो ट्यूबर आकार में बड़े होते हैं उनसे निकलने वाले प्लांट्स भी ज़्यादा हेल्दी होते हैं और उनमें ज़्यादा मात्रा में फूल भी आते हैं। जब Ranunculus के सारे ट्यूबर्स में पूरी तरह स्प्राउटिंग हो जाए तब रेगुलर वाटरिंग करना चाहिए ताकि सॉइल केवल हल्का मॉइस्ट रह सके। ओवर वाटरिंग से बचने के लिए दोबारा पानी तभी दें जब सॉइल का ऊपरी लेयर सूख जाए। इसके अलावा दो हफ्ते के अंतराल पर Ranunculus के प्लांट को लिक्विड फर्टिलाइज़र भी देना चाहिए। लिक्विड फर्टिलाइज़र ऐसा हो जिसमें फास्फोरस और पोटेशियम की अधिकता हो। इसके लिए आप किचन वेस्ट से तैयार किया गया लिक्विड फर्टिलाइज़र, बनाना फर्टिलाइज़र या all purpose organic liquid NPK fertiliser का उपयोग कर सकते हैं। इन सभी फर्टिलाइज़र के बारे में मैं पहले ही आपको बता चुका हूं और इनके वीडियोस मेरे चैनल पर आपके लिए उपलब्ध है। इस समय फरवरी का महीना शुरू हो चुका है और Ranunculus के ट्यूबर्स को लगाए हुए लगभग साढ़े तीन महीने का समय बीत चुका है। प्लांट्स की हाइट अब बढ़कर 10 इंच तक हो चुकी है और पहला फ्लावर बड भी निकल चुका है। अब Ranunculus में फ्लावर्स के आने की शुरुआत हो चुकी है और जल्दी ही पॉट फूलों से भर जाएगा। दो हफ्ते के अंदर फ्लावर बड्स पूरी तरह से खिल जाते हैं। सफ़ेद कलर के फूल खिल चुके हैं और दूसरे प्लांट्स में पीले रंग वाले बड्स भी दिख रहे हैं। Ranunculus के एक ही फ्लावर स्टेम से कई ऑक्सिलरी स्टेम निकलते हैं, जिनमें से हर एक के ऊपरी भाग में फ्लावर्स लगते हैं और पॉट एक बुके की तरह दिखने लगता है। Ranunculus में लगातार फ्लावरिंग के लिए यह जरूरी है कि इसे सनी लोकेशन में रखा जाए, लेकिन दोपहर की कड़ी धूप से पौधे झुलस सकते हैं, इसलिए दोपहर के बाद अगर छाया हो तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। Ranunculus के फूल 10 से 15 दिनों तक तरोताज़ा रहते हैं और उसके बाद फेड होने लगते हैं और उनकी पंखुड़ियाँ झड़ने लगती है। ऐसे फूलों को उनके स्टेम के साथ काटकर हटा देना चाहिए। इससे प्लांट में नए ग्रोथ का स्कोप बना रहेगा। Ranunculus में फूलों के आने का सिलसिला गर्मी बढ़ने के साथ ही कम होने लगता है। वातावरण का टेम्परेचर जैसे ही 25 डिग्री सेल्सियस को पार करता है, प्लांट में डाईबैक लगना शुरू हो जाता है। लगातार बढ़ती गर्मी से पौधा अंततः मरने के कगार पर पहुंच जाता है और इस स्थिति को ठीक नहीं किया जा सकता है। जब पौधा पूरी तरह सूख जाए तब उसे पॉट से बाहर निकाल लेना चाहिए।
और पौधे के निचले हिस्से में जो ट्यूबर्स हैं उन्हें सावधानीपूर्वक साफ सुथरा करके अगले सीजन के लिए सुरक्षित रख लेना चाहिए। ट्यूबर्स के ऊपरी भाग से स्टेम के हिस्से को काटकर हटा दें और उन्हें शेड में कुछ दिनों तक सुखाकर किसी ठंडी और अंधेरी जगह पर रखें। इन ट्यूबर्स को आप किसी मिट्टी के बर्तन या पॉट में या कार्डबोर्ड के बॉक्स में सूखे हुए कोकोपीट के अंदर भी रख सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आशा करता हूं कि वीडियो से आपको मदद मिलेगी। अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक बटन को दबाना ना भूलें। गार्डनिंग से रिलेटेड इसी तरह के ढेरों इंटरेस्टिंग वीडियोस को देखने के लिए CITY GARDENING चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। अगर आप प्रश्न पूछना चाहते हैं या अपनी राय जाहिर करना चाहते हैं तो कृपया नीचे दिए गए कमेंट सेक्शन का उपयोग करें। Thank you for watching.